कभी कभी होता क्या है कि आपके mobile में otp nahi aata, कहीं पे आप कोई भी फॉर्म भर रहे होते हैं या कहीं पे रजिस्टर कर रहे होते हैं तो otp nahi aa raha hai आपके mobile में, तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है आज की इस video में आपको बताने वाला हूँ। चलिए video को शुरू करेंगे। video को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अभी तक चैनल का सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जाकर के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली video का जो नोटिफिकेशन वो सबसे पहले आपको मिल जाया करे। देखिए, अगर आपके mobile में भी otp nahi aa raha, कहीं पे आप रजिस्टर कर रहे हैं या कहीं पे कोई भी फॉर्म भर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, वहाँ पे otp nahi aa raha, तो हो सकता है यहाँ पे नेटवर्क की प्रॉब्लम हो। कभी-कभी नेटवर्क की प्रॉब्लम होती है। यहाँ पे मैं दो तीन स्टेप बताऊंगा, इसके अलावा कोई भी प्रॉब्लम आपके mobile में नहीं हो सकती है। पहला स्टेप मैं बताता हूँ, नेटवर्क की प्रॉब्लम हो सकती है। नेटवर्क की अगर आपके में प्रॉब्लम है तो सिंपल से नीचे स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद एक बार अपने mobile को एयरप्लेन मोड पे डाल देंगे, उसके बाद इसको ऑन कर देंगे। ऐसा कर देने से आपका जो नेटवर्क है वो रिफ्रेश हो जाता है और आपकी यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो यहाँ पे मैं दूसरा स्टेप ये बताने वाला हूँ कि सिंपल से सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा सिम कार्ड एंड मैनेजर का, ठीक है। सिम कार्ड मैनेजर के वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे देख सकते हैं SIM card setting, edit SIM card, edit SIM card number, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे आएंगे देखेंगे एक ऑप्शन आपको मिलेगा mobile नेटवर्क का और प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप का, एक्सेस पॉइंट नेम का। तो प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप पे आपको क्लिक करना और यहाँ पे आपको ये श्योर कर लेना है कि जैसे मेरा है एल टी ई पे सिलेक्ट है, वैसे आपका भी एल टी ई पे सिलेक्ट होना चाहिए, ठीक है। इतना कर लेने के बाद यहाँ पे आपको जैसे कभी-कभी टू जी सेलेक्ट हो जाता तो यहाँ पे भी otp नहीं आने के चांसेस होते हैं, यहाँ पे थ्री जी सेलेक्ट हो जाता है, यहाँ पे otp नहीं आने के चांसेस होते हैं। इसलिए आपको एल टी ई पे ही सिलेक्ट रखना है। जैसे आप इतना करेंगे उसके बाद बैक करेंगे। अब आप यहाँ पे otp को सेंड करके देखेंगे कि otp आ रहा है या नहीं आ रहा। अगर अभी भी otp nahi aa raha तो अगर आपके पास एयरटेल या एयरटेल या ओडा का सिम है, उसमें अगर रिचार्ज एंड हो गया, रिचार्ज ख़त्म हो गया, तो उसमें भी ये प्रॉब्लम आ जाती है कि कभी-कभी otp नहीं आती, कभी-कभी प्रॉब्लम आ जाती कि otp नहीं आती। क्योंकि पहले क्या था कि अगर आपका सिम भी बंद हो जाता है ना, जैसे आपने एक महीने का रिचार्ज कराया हंड्रेड रुपये का, उसमें अगर आपने दूसरे महीने नहीं रिचार्ज कराया तो यहाँ पे फ़ोन इनकमिंग आउटगोइंग सब कुछ बंद हो जाए, उससे भी आपकी ये प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ पे अगर इतनी सारी प्रॉब्लम आपकी हैं, इतना सारा करने के बाद भी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हुई है, देन आपको अपना फ़ोन रिस्टार्ट कर लेना। जैसे आप अपना फ़ोन रिस्टार्ट करेंगे उसके बाद हंड्रेड वन परसेंट otp आना स्टार्ट हो जाएगी। अगर अभी भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई तब हो सकता है कि आप जिस भी जहाँ पे आप जौन सी वेबसाइट में, जिस भी वेबसाइट में आप रजिस्टर कर रहे हैं उस वेबसाइट भी सही से वर्क नहीं कर रही, ये भी हो सकता है, ये भी रीज़न हो सकता है। तो आपको ये सारे रीज़न चेक कर लेने हैं। किसी दूसरी वेबसाइट पे जाकर के एक बार OTP सेंड करने से आपकी आधार कार्ड की वेबसाइट है, वहाँ पे आधार कार्ड आप डाउनलोड कर रहे हैं तो OTP nahi aa raha तो हो सकता है आधार कार्ड की वेबसाइट बिजी हो, वर्क सही से नहीं कर रहे हो, तब भी OTP नहीं आता है। तो सारी चीज़ें चेक करने के बाद आपकी प्रॉब्लम 101% सॉल्व हो जाएगी, मैं गारंटी लेता हूं दोस्तों, मैं गारंटी लेता हूं। चलिए वीडियो को यहाँ पे समाप्त करते हैं। अगर आपके इस वीडियो से लेकर के आपके मन में कोई भी कन्फ्यूजन है, केवल इस वीडियो से लेकर के, किसी और वीडियो का कन्फ्यूजन इस वीडियो के कमेंट में ना लिखें, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। इसी वीडियो का, इसी वीडियो से आपको अगर कोई कन्फ्यूजन या डाउट है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर मिलेगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय Bharat, bye bye, love you all to family.